Assalamualaikum everyone, welcome to Hafsas Kitchen आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी बहुती मज़ेदार सा Almond Cake Without Oven वो भी एक करहाई में और ये बहुती डिलिशिस बन के तैयार होगा बहुती बहतरीन बनेगा तो आईए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं तो जी सबसे पहले हम एक 6-7 इंच का राउंड बेकिंग पैन ले लेंगे या पर कोई भी सिमिलर सहां का बरतन और हम इसको बटर से ग्रीज कर लेंगे इसके ओपर बटर पेपर अप्लाई कर देंगे पैन के साइस का कट करके अब हम ले लेंगे बदाम यानि के ऐल्मेंट्स एस रेक्वार्ड जितनी भी जरुरत है उसके मुताबिक अब आपको करना क्या है कि जो आपका बीकिंग पैन है आपको इसके बॉटर्म को अच्छे से डेकोरेट करना है ऐल्मेंट्स से क्योंकि ये अपसाइड डाउन केक है तो जो भी डेकोरेशन आप करेंगे वो आपको टॉप पे दिखेगी तो आप अपनी मर्जी के मुताबिक किसी भी तरहां से इसको किसी भी शेप में डेकोरेट कर सकते हैं दर्म्यान में हम एक चारी रग देंगे तो हमाया पैन जो है डेकोरेशन तरहां से भी ये ये ऐसे अफ़ी कपस में होगा हाफ कंप ये अनसॉल्टिट मखन है बेकिंग में हमेशे अंसॉल्टिट मखन इस्तामाल करना चाहिए इसे आम इस दरहां से अलका सा मिकस कर लेंगे क्योंकि अभी हमेश को बीट करना है और अगर डायर्यक्ट इसको बीट करेंगे तो इसमें जो icing sugar है वो हर जगा औरेगी उसके लिए इस तरहां से पहले आप इसको mix कर ले और अब इसको दो मिनिट के लिए आप full speed पे बीट कर ले तो जी मैंने इसे around 3 minute के लिए medium to full flame पे बीट कर लिया है और यह अच्छे से fluffy हो चुका है अब हम इसमें add कर लेंगे एग लेगिन पहले एक अंडा add कर लेंगे और इसको low flame पे एक मिनट के लिए बीट कर लेंगे ताकि अंडा अच्छे से mix हो जाए जब एक अंडा अच्छे स हो चाहे इस तरह हाग से bowl हो और आप hand beater योज़ कर रहे हो हमेशा जो side पे better लगा हो तो उसे दर्म्यान में लाते है इस पैचला की मदद से इसमें दूसरा अंडा add कर लेंगे और इसको भी बिल्कुल low speed पे आने के अब one पे हम इसको एक मिनट के लिए बीट कर लेंगे यह इस टेक्श्चर के लिए बहुत important अगर आप अंडा डालने के बाद full speed पे इसको बीट करेंगे तो टेक्श्चर खराब हो जाता है तो दूसरा अंडा भी अच्छे से mix हो चुका है अब हम इसमें add कर लेंगे lemon juice तक रिवें half teaspoon one four teaspoon almond essence अगर आपके पास almond essence ना हो तो आप यहां पर butter essence या फिर आप lemon essence या फिर आप इस तरह से vanilla essence कुछ भी यूज कर सकते हैं कोई problem नहीं है इसको mix कर लेंगे अब एक मरतबा दुबाया से साइडों से इस तरह से बैटर दर्म्यान में लेके आएंगे और इसको अच्छे से mix कर लेंगे just mix करेंगे कुछ seconds के लिए ताके तमाम चीजें आपस में अच्छे से mix हो जाए अब हम एक सीव ले लेंगे यानिके एक छन्ना और इसमें add कर लेंगे 50 grams all-purpose flour यानिके मैदा और इसको अच्छे से चान के इसमें डाल देंगे साथ ही smat कर लेंगे 50 grams almond powder या फिर almond flour ये मैंने घर में खुदी तयार किया है हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर वन एटी स्पून सॉल्ट और इसको अच्छे से mix कर लेंगे जब यह अच्छे से mix हो जाएगा तो हमाया बैटर तरह हो जाएगा इसको हम डेकोरेट किये हुए elements के उपर इस तरह से pour कर लेंगे कि इसको इस तरह से थोरा सा प्रेस कर लेंगे, और अब हम इसको करेंगे बिएक तो मैं इसको कर आओ करूंगे एक कर हाई में मैंने लो फ्लेम पर कर हाई को 10 मिनट के लिए preheat कर लिया था अब कराई के दर्मियान में हम इस तरह से एक stand रगदेंगे मैं इस तरह से राउंड कटर रख रही हूँ, कोई भी आप इस तरह की चीज से रख सकते हैं इसके ऊपर अपना बेकिंग पैन रखेंगे और इसको कवर करके 42-45 मिनट्स के लिए low to medium flame पे बेक कर लेंगे तो तकरीबन 45 मिनट्स हो चुके हैं, हमारा almond cake बेक हो चुका है, इसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और अब हम इसको कवर करके रख देंगे ताके यह थोड़ा room temperature पे आ जाए, जब यह room temperature पे आ जाएगा तो हम साइडों से knife के मदद से इसको remove कर लेंगे पैन से अलाइदा करने के लिए फिर हम इसके ओपर plate रख के पैन को flip कर लेंगे और अब हम बहुत ही मज़ेदार से almond cake के ओपर से butter paper हटा लेंगे तो हमारा बहुत ही delicious almond cake जो है वो ready हो चुका है लेकिन सबसे important step हम इसको glaze करेंगे honey से यानि के शहट से तो बहुत ही मज़ेदार सा हमारा almond cake तर्यार हुआ है आप देख सकते हैं काफी spongy है काफी flavorful है टेस्ट में एकदम बहतरीन होता है आप इस recipe को जरूर से try केजिएगा मुझे अपना feedback देने मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स recipe में अलहाफिज कर दो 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 से जाएगा मुझे घर दो एलहाफिज को में आप बहुदारी से अलहाफिज झाल झाल